दोस्तों नमस्कार, मैं हूं देवेश। दोस्तों आज बात करते हैं हम अपने पड़ोसी देश की, जो अपने आप को दुनिया का दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश समझता है। आज से 40-50 साल पहले इन्होंने कस्में खाई थी कि चाहे हमें घास की रोटी खाना पड़े लेकिन हम परमाणु बम जरूर बनाएंगे। कुल मिला के यह एक ऐसा देश है जिसका वजूद ही इसलिए बना हुआ है ताकि ये भारत का अस्तित्व मिटा सके। Pakistan का निर्माण भारत को मिटाने के लिए हुआ था। ये जिंदा भी इसलिए हैं ताकि ये भारत को नष्ट कर सकें। लेकिन उस Pakistan की असलियत क्या है, सच्चाई क्या है, वो आप देखिए। Pakistan में होने हैं ऑपरेशंस, पेशेंट तड़प रहे हैं, बेड पर लेटे हुए हैं, लेकिन Pakistan के डॉक्टर बने हुए हैं नाई। उनके हाथ में कैंची भी है, छुरा भी है, लेकिन वो चला नहीं सकते। क्यों नहीं चला सकते? कि भाई साहब उन्हें बाल थोड़ी काटने हैं, उन्हें पेशेंट की बॉडी काटनी है, ऑपरेशन करना है। ऑपरेशन करना है तो पहले पेशेंट को बेहोश तो करना पड़ेगा। जागते हुए पेशेंट की स्किन काटोगे तो क्या होगा, चिल्लाएगा, वो भाग जाएगा। तो Pakistan के जो डॉक्टर्स हैं वो छुरे और कैंची से खेल रहे हैं। कारण क्या है कि उनके पास बेहोश करने का मटेरियल नहीं है, जिसको बोलते हैं एनेस्थीसिया। सीडेटिव केमिकल नहीं है उनके पास जिससे वो पेशेंट को बेहोश कर सके, उस पर ऑपरेशन कर सके। परिणाम क्या हुआ, Pakistan में जो ऑपरेशन सर्जरी होनी है उनको किया जा रहा है पोस्टपोन, उनको टाला जा रहा है, क्योंकि भाई साहब बेहोश करने वाला केमिकल नहीं है। दरअसल ये जो एनेस्थीसिया होता है जिससे पेशेंट को बेहोश किया जाता है, वह केमिकल Pakistan मंगाता था अपने जिगरी दोस्त अमेरिका से। लेकिन अमेरिका फ्री में तो देगा नहीं, अमेरिका को चाहिए डॉलर डॉलर डॉलर। Pakistan के रुपए की डॉलर के मुकाबले क्या हैसियत है वो हमसे ज्यादा पाकिस्तानियों को पता है। कुल मिलाकर ये दिक्कत पाकिस्तानी रुपए की नहीं है, उनके पास हिम्मत हौसला नहीं बचा है अमेरिका से सीडेटिव एनेस्थीसिया खरीदने का, इसलिए भैया उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। अब तो भैया वो चाकू छुरी से खेल रहे हैं। Pakistan की सरकार ने कसम उठाई थी क्या कि हम भारत से नहीं खरीदेंगे दवाएं, भारत से नहीं खरीदेंगे एनेस्थीसिया। उसको अपने नियम कायदे कानून सब पलटने पड़ गए, पलटने पड़ गए। अब वो भारत से खरीद रहे हैं दवाएं, केमिकल और एनेस्थीसिया। क्यों? ताकि उनके देश में सर्जरी हो सके, ताकि उनके डॉक्टर जो नाई बनने को मजबूर हैं वो चाकू छुरी सही जगह चला पाएं। Pakistan में जो पेशेंट हैं उनको राहत मिल जाए उसके लिए जो केमिकल है वो भारत से जा रहा है। Pakistan अब इंतजार कर रहा है, दरवाजे पर दस्तक दे रहा है कि भाई साहब जल्दी से जल्दी से भारत से आ जाए केमिकल, एनेस्थीसिया भारत से आ जाए। अब दोस्तों भारत भेज भी रहा है, भारत भेज भी रहा है। हम तो दोस्तों सिंपल सी बात कहते हैं कि या तो आप भेजो नहीं, या तो आप भेजो नहीं, और यदि आप भेजते हो, यदि आप भेजते हो तो दुनिया को बताओ तो भाई, यहाँ तो हालत ऐसी है कि हम अच्छा काम करके भी गालियां खाते हैं। नेकी करके हमने दरिया में इतनी डाली कि दरिया पूरा भर चुका है, दरिया ने बहना बंद कर दिया है, उसमें हमारी नेकियां फंस गई हैं। जब तक पाकिस्तानी सरकार, पाकिस्तानी आर्मी आधिकारिक रूप से भारत से रिक्वेस्ट ना करे तब तक तो हमको भेजना नहीं चाहिए। और भैया अगर आप भेज भी रहे हो तो बताओ तो, यहाँ हमारी हालत कैसी है, जंगल में मोर नाच रहा है और शहर में किसी को पता नहीं है ना पाकिस्तानियों को। अरे पाकिस्तानी छोड़ दो, भारतीयों को नहीं पता है कि भैया Pakistan में सर्जरियां रुकी हुई हैं और Pakistan को भारत से जरूरत है एनेस्थीसिया की। जब भारत से सीडेटिव केमिकल Pakistan जाएगा तब Pakistan में सर्जरियां होना चालू होंगी। ये जो आईना दिखाना है Pakistan को, ये हमारे यहाँ कोई नहीं कर रहा है। हमारे पास आईना है तो हमारी मीडिया उस आईने में अपना मुंह देख रही है, Pakistan को आईना नहीं दिखा रही है। तो दोस्तों ये कब तक चलेगा, बड़ा सवाल है ये। आखिर कब तक हम अच्छा काम करके गालियां खाते रहेंगे, युद्ध के मैदान में जीती हुई लड़ाई को अखबारों में हारते रहेंगे? ये प्रॉब्लम दोस्तों महानता की नहीं है, ये प्रॉब्लम है इमेज मैनेजमेंट की, इंप्रेशन मैनेजमेंट की। हम अपने अच्छे काम के बारे में दुनिया को बताने से शर्माते हैं। हमारी अपेक्षा क्या होती है कि हम केमिकल भेज देंगे, हम दवाएं भेज देंगे और Pakistan पर ढिंढोरा पीटे, Pakistan पर थैंकफुल हो। अरे भैया ये काम पिछले सत्तर अस्सी सालों में नहीं हुआ तो अब कहां से होगा? हमने अच्छा काम किया है तो ये जिम्मेदारी हमारी है कि उसके बारे में दुनिया को बताना। इसलिए दोस्तों हमारी अपेक्षा है भारत सरकार से कि कम से कम यदि आप Pakistan को एनेस्थीसिया सीडेटिव केमिकल का एक्सपोर्ट करते हैं, भारत से जाता ही है, तो कम से कम इसके बारे में भैया बताओ तो किसी को। Pakistan में, भारत में किसी को पता तो पड़ना चाहिए। यहाँ तो भैया किसी को कानो कान खबर नहीं है और भारत महानता पर महानता किए जा रहा है। ये दोस्तों रुकना चाहिए। हमने जो है अपनी पुरानी गलतियों से सीखना चाहिए, नहीं तो दोस्तों अस्सी सालों से हमने पाकिस्तानियों से गालियां खाई हैं, भविष्य में भी खाते रहेंगे। पाकिस्तानी लोग अपनी मूछों पर ताव देते रहेंगे और भारतीयों को नीचा दिखाते रहेंगे। इसलिए दोस्तों भारत जो एनेस्थीसिया की सप्लाई कर रहा है Pakistan को, इसके बारे में आप अपने दोस्तों को, मित्रों को जरूर बताइए, क्योंकि इसके बारे में जानकारी सबको होना जरूरी है। कम से कम हमारे देश में तो सबको पता पड़े कि Pakistan की असलियत क्या है और Pakistan में जो मरीज हैं वो ठीक हो सकें, उसके लिए एनेस्थीसिया आज भारत सप्लाई कर रहा है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।